हम माहा लक्ष में की भगतों तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं धनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम माहा लक्ष में की भगतों तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं धनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं, हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे घुड़ेगार, कर सब का ही कल्यार तेरा भक्त करे घुड़ेगार, कर सब का ही कल्यार किसी समय एक गाओं में एक ब्राम्हर रहता था पूजा पाथ वो विधी विधान से निस दिन करता था सुबह सवेरे उठ जाता और कर गंगा असना सच्चे मन से करता था वो ज्री हर का ध्यान पूजा के उपरांत वो पीपल को भी जल देता भिक्षा में जो मिलता सब बे उसी में कर लेता एक दिन पीपल को जो ही सीचने ओ आया पीपल के नीचे बैठी एक कन्या को पाया कौन ये कन्या है ब्राम्हर तो समझ न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा मक्त करे गुड़गा कर सब का ही कल्या तेरा मक्त करे गुड़गा कर सब का ही कल्या कन्या बोली ब्राम्हर से तुम सुननो मेरी बार बना के पुत्री मुझे पिताती ले चलो अपने साथ लेकिन ब्राम्हर उस कन्या को साथ नहीं लाया सीचिक पीपल घर को वो तो वापिस लोटाया लेकिन पीपल को जल देने रोज वो आता था उस कन्या को पीपल के नीचे ही पाता था लेकिन ब्रामण को कन्या की होने लगी चिंता छे कन्या थी पहले ही घर ला भी नहीं सकता इस चिंता में वो ब्रामण दुर्बल हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धन बैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़गान कर सब का ही कल्यान ब्रामण की पतनी बोली है स्वामी बतलाओ क्या है जिन्ता का कारण मुझको जरा समझाओ ब्रामण ने उस कन्या के बारे में बतलाया बोले मैं पीपल के नीचे उसे छोड़े आया बोली पतनी कल उसको अपने संग ले आना अपने भाग का साथ में बोले कर आये दाना जैसे छे कन्याओं का हम करते हैं पालन एक बेटी और आ जाएगी क्या होंगे निर्धन सभी प्राडी अपने अपने भाग कखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दन वैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़गार तर सब का ही कल्या तेरा भक्त करे गुड़गार तर सब का ही कल्या अगले दिन जब व्रामभण पीपल को जल देने आया उस कन्या को पीपल के नीचे ही बैठा पाया कहने लगा के भूले है बेटी करना मेरी मार ले आया ब्रामभण कन्या को फिर तो अपने साथ थी साक्षात लक्षमी वो तो ऐसा हुआ चमतका निर्धन ब्रामभण के घर आ गई खुसियों की बहुचा विक्षा में खूब अनाज था लगा उस मिलने खुस हाली आने लग घर में लगा चमनसा दिलने हसी खुसी से सभी वो जीवन अपना बिताते हैं पावन कथा सुनाते हैं दन बैभो जिस के सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ति करे गुड़गार तर सब का एकल्यार बोली कन्या एक दिन के भोजन मैं बनाऊंगी खुद अपने हाथों से बना कर तुम्हें खिलाऊंगी माता बोली है बेटी तुम अभी बहुत छोटी दाल भात ना बनेंगी तुमसे बनेंगी ना रोटी बोली कन्या आप हमारी मत चिंता करो माता सभी तरहा का भोजन माता मुझे बनाने आता ऐसा स्वादिष्ट भोजन फिर तो उस कन्या ने बनाया त्रिप्त हो गए भोजन कर भर पेट उन्होंने खाया फिर उस ब्राम हड के भाई घर में आ जाते हैं पांबन कथा सुनाते हैं गनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ति करी गुड़गार तर सब का ही कल्या कुसल प्रेम पूछा उसने फिर बोला हैं बहना भूक लगी है मुझे को चाहता हूँ भोजन करना सोचा प्राम हड ने घर में तो बचा नहीं खाना बोली प्राम हड से वो कुछ अन और मांग कर लाना लेकिन उस कन्या ने दोनों की बाते सुन ली मामा भोजन मैं लाती हूँ आकर वो बोली जाकर सोई से वो स्वादिष्ट भोजन ले आई देख ब्रामरी उस कन्या को फिर तो हरसाई कौन है अदबुद कन्या ये सब जान न चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं धन वैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ति करे गुड़गा कर सब का ही कल्या तेरा भक्ति करे गुड़गा कर सब का ही कल्या जब से कन्या आई ब्राम्हर होने लगा धनवा बढ़ गई इच्चत गाओं में मिलने लगा अन्य धन्दा जहां ब्राम्हर की थी भगतों छोटी सी कुटिया बड़ा ही सुन्दर महल वहां पे उसने बना लिया ब्राम्हर बोला कन्या से है कोने आप बतलाओं बोली मैं साथ छात लच्च्वी मांगो वर जो चाहों बोला माता घर में मेरे आप करह निवार माता ने फिर उस ब्राम्हर को विधी बताई खाओं महालक्ष में व्रत तो वो करने लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करें गुड़गार कर सब का है कल्यार तेरा भक्त करें गुड़गार कर सब का है कल्यार सोलह व्रत महलक्ष में के तो किये उन्होंने पूरे हो गए हैं साकार सभी जो सपने कभी अधूरे सच्चे मन से महालक्ष में व्रत जो करते हैं अनधन के भंगार हैं भक्तों के भरते हैं कथा के सुनने मात्र से भी पुन्य बड़ा मिलता हो किरपा जिस पे माता की सिक्का है चलता डियस पाल ने कथा यस रद्धा भाव से हैं गाई हंस राजरल हन ने फौजी सुरेस से लिखवाई सोनो टेक चैनल पे ये हर रोज चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कर नवैको जिसके सुनने से घर में आते हैं कम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करें गुड़गार कर सबका है कल्यान तेरा भक्ति करे गुड़ेगार कर सब काई कल्लेओ तेरा भक्ति करे